सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आज जानिए आपकी राशियों के बारे में और कैसा रहेगा आपका दिन। आइए शुरू करते हैं आज के पंचांग से। आज 10 अगस्त 2024 शनिवार, श्रावण मास, शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि रात 5:45 बजे तक रहेगी। इसके बाद सप्तमी तिथि शुरू हो जाएगी। चित्रा नक्षत्र रात 5:39 बजे तक रहेगा और इसके बाद स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ से अठारह बजे से दस पचपन बजे तक रहेगा। वहीं अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह से छह बजे से बारह से अट्ठावन बजे तक रहेगा। आज चंद्रमा सुबह चार अठारह बजे तक कन्या राशि में रहेगा और इसके बाद तुला राशि पर संचार करेगा। सूर्य कर्क राशि में रहेगा। कन्या राशि 10 अगस्त 2024 शनिवार। आज आपकी मन की आवाज बेहद सक्रिय रहेगी और हर काम में आपका मार्गदर्शन करेगी। आप मजे में भी बेहतरीन परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि भाग्य आपके साथ है, लेकिन कोई भी कदम उठाने से पहले सोच विचार करना महत्वपूर्ण है। आज आप भावनाओं की बाढ़ को अनुभव करेंगे और पुराने दोस्तों या परिचितों से मिलने पर खुशी होगी। आपकी सोच अच्छी चीजों को ग्रहण करने के लिए खुली रहेगी। जिन लोगों ने किसी रिश्तेदार को पैसा उधार दिया था, आज वह उधार वापस प्राप्त करने की संभावना है। ध्यान रखें कि आपका अड़ियल रवैया घर पर लोगों के दिलों को चोट पहुंचा सकता है, यहां तक कि नजदीकी दोस्त भी आहत हो सकते हैं। प्यार एक ऐसा जज्बा है जो संवेदनशीलता और समझदारी की मांग करता है। आज आपका रचनात्मक काम आपको सराहना दिलाएगा और आपके आसपास के लोगों को अचरज में डाल देगा। आप समय का अच्छा उपयोग करने के लिए पार्क में घूमने का प्लान बना सकते हैं। हालांकि वहां किसी अनजान व्यक्ति से बहस होने की संभावना है जो आपके मूड को खराब कर सकता है। आपके जीवन साथी का प्यार और समर्थन आपको जीवन की मुश्किलों का सामना करने में मदद करेगा। पूरे दिन आप उत्साह में रहेंगे और अच्छा महसूस करेंगे। अविवाहित लोग अपने दिल के मामलों में दबाव महसूस करने से बचें और निर्णय लेने की क्षमताओं पर ध्यान केंद्रित करें। आज आपको अपनी प्रवृत्ति पर भरोसा करने की आवश्यकता होगी। शांत दिन आपके लिए तैयार है और पन्ना हरा रंग आपके लिए शुभ रहेगा। दोपहर का समय आपके लिए अच्छा रह सकता है। आज आपको मेहनत और दृढ़ निश्चय की आवश्यकता है। आप अपनी मेहनत और समर्पण से कई कार्यों को सफलतापूर्वक पूरा कर लेंगे। व्यक्तिगत व्यवस्था के साथ परिवार से संबंधित गतिविधियों में भी आपका योगदान रहेगा, जिससे आपको संतोष प्राप्त होगा।
कोई सुखद समाचार मिलने की संभावना है। हालांकि स्पष्ट टारगेट होने के बावजूद यदि आप अन्य बातों पर ध्यान देंगे तो बेचैनी महसूस हो सकती है। फिलहाल तय किए गए टारगेट पर ध्यान केंद्रित करें और प्रयत्न जारी रखें। परिवार का सहयोग मिलेगा, लेकिन व्यक्तिगत जीवन से संबंधित निर्णय अकेले ही लेने होंगे। नौकरी पेशा लोगों को काम में स्थिरता मिलेगी, जिससे वे काम पर अधिक ध्यान दे सकेंगे। पार्टनर के साथ बातचीत करते समय अपने गुस्से पर काबू रखें। आज पैर में दर्द और बुखार की संभावना भी हो सकती है। आज आपकी आय में वृद्धि होगी और आपको सहयोग भी मिलेगा। विरोधियों को पराजित करने में आप सफल होंगे और संतान से सुख प्राप्त होगा। आपकी योजनाएं सफल होंगी, लेकिन दोपहर में कुछ परेशानियां हो सकती हैं। पेट, कमर और सिर में दर्द हो सकता है और आंखों में भी परेशानी आ सकती है। शाम का समय बेहतर रहेगा। समय का प्रबंधन व्यवस्थित रखें और कुछ समय सामाजिक और सोसाइटी की गतिविधियों में भी व्यतीत करें। इससे संपर्क का दायरा बढ़ेगा और आपको कुछ नए अनुभव भी मिलेंगे। घर के किसी सदस्य की स्वास्थ्य को लेकर व्यस्त रहना पड़ सकता है। लव लाइफ, लोग आपकी सहानुभूति की ओर आकर्षित होंगे और आप गलती से इसे ध्यान खींचने का प्रयास मान सकते हैं। जो लोग पहले से किसी संबंध में हैं, उन्हें दिन का आनंद मिलेगा। आप अपने साथी के साथ दिल से अच्छा समय बिताएंगे। चुपचाप बातचीत करके अपने विचार साझा करेंगे और एक दूसरे के साथ प्रेमपूर्ण समय बिताएंगे। छोटी मोटी यात्रा पर जाने की संभावना है, जिससे आपका समय और भी अच्छा बीतेगा। आप सामाजिक क्षेत्र में भी प्रेम से भरे हुए रहेंगे और अपनी बातों से सभी को आकर्षित करेंगे। एक करीबी मित्र आपकी ओर आकर्षित हो सकता है और यह रिश्ता आपके जीवन में खुशबू भर सकता है। अपने लव लाइफ में अपने अनुभव और रचनात्मकता का प्रयोग करके आप और भी नजदीक आ सकते हैं। आप अपने प्यार के लिए पजेसिव महसूस कर सकते हैं, जिससे मतभेद होने की संभावना है। आज का दिन आपके प्यार और रिश्तों के लिए विशेष रूप से सकारात्मक और रोमांटिक रहेगा। आज बिक्री या खरीद के लिए बहुत अच्छा समय है। आपके सितारे आपके पक्ष में हैं और इस क्षेत्र में आपको सफलता मिलने की संभावना है। पूरा समय धन के मामलों में व्यतीत होगा। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले अपने पार्टनर्स और करीबी साथियों की सलाह जरूर लें। कानूनी समझौते से भी आज लाभ हो सकता है। यदि आप किसी कानूनी अनुबंध या समझौते पर विचार कर रहे हैं तो यह सही समय है। आज आप कुछ उदास महसूस कर सकते हैं, संभवतः अधिक काम के कारण। अपने काम के बोझ को कम करने के तरीके खोजें। दुर्घटनाओं और अन्य परेशानियों का सामना करने की संभावना है। सावधान रहें और अपनी सुरक्षा को प्राथमिकता दें। खुद पर संयम बनाए रखें और अपने साथी पर विश्वास रखें। विश्वास एक मजबूत लव और रोमांस के रिश्ते का आधार होता है।
आज आपके कार्य की आलोचना हो सकती है। सावधान रहें और इस पर ध्यान दें, लेकिन इसे व्यक्तिगत न लें। आलोचना को सुधार के अवसर के रूप में देखें। अपने व्यापार या नौकरी के अगले चरण की योजना बनाने के लिए साहसी, समझदार और दृढ़ बने रहें। कार्यक्षेत्र में चुनौतियां बनी रहेंगी, लेकिन पूरी मेहनत से आप अपने टारगेट को हासिल कर लेंगे। अपनी कार्यक्षमता को साबित करने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ सकती है। ऑफिस में काम की अधिकता रहेगी, लेकिन यह समय पर निपट जाएगा। सेवा क्षेत्र में काम कर रहे लोग अपनी आय में बढ़ोतरी की उम्मीद कर सकते हैं। यदि ऐसा नहीं होता है तो अपने विचारों को खुलकर व्यक्त करें और सुनिश्चित करें कि आपकी आवाज सुनी जाए। दिन के मध्य में काम का बोझ ऊंचा रहेगा, लेकिन उम्मीद है कि दिन के अंत तक यह कम हो जाएगा। अपने सुरक्षित भविष्य के लिए एक बीमा पॉलिसी पर विचार कर सकते हैं। यह आपके वित्तीय सुरक्षा के लिए लाभकारी हो सकता है। आलोचना को सुधार के अवसर के रूप में देखें। कार्यक्षेत्र में साहस और समझदारी से काम करें और अपनी मेहनत को जारी रखें। अपने विचारों को खुलकर व्यक्त करें और भविष्य की सुरक्षा के लिए उचित कदम उठाएं। आज आपको अचानक और अप्रत्याशित रूप से तेज गुस्सा आ सकता है। यह शर्मिंदगी का कारण बन सकता है। अपने परिवार पर इसका असर डालने से बचें और अपने रिएक्शन पर नियंत्रण रखने की कोशिश करें। पिछले कुछ दिनों से चल रहे भावनात्मक तूफान का यह एक नतीजा हो सकता है। सबसे पहले इस भावनात्मक स्थिति को हल करने की कोशिश करें। याद रखें कि गलतियां करना सामान्य है और आप अकेले नहीं हैं। गलतियों को स्वीकार कर उनसे सीखें। यदि आपको नवीन नौकरी के प्रस्ताव मिलते हैं तो वे उसी कार्य क्षेत्र में हो सकते हैं। हालांकि साक्षात्कार के लिए बुलावा आ सकता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि वह काम आपके इच्छित क्षेत्र में हो। अपने विकल्पों को खुला रखें और उन प्रस्तावों को ध्यानपूर्वक परखें। आज लक्ष्मी वैभव व्रत करें। यह आपके लिए शुभ रहेगा और आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार करेगा। अपने गुस्से और भावनात्मक स्थिति पर ध्यान दें। परिवार के साथ संवाद में सावधानी बरतें और अपनी सेहत और भावनात्मक भलाई का ख्याल रखें।